आदरणीय भगवान, किसी पॉजिटिव news को भारत के लिए नेगेटिव news कैसे बनाया जाए, ये आप मीडिया से सीख सकते हैं। ट्रंप ताऊ राष्ट्रपति बने तो डर फैलाया गया कि ट्रंप भारत पर भी ताबड़तोड़ टैरिफ जड़ देंगे, लेकिन आज आप देख लीजिए, ट्रंप ने सबसे पहले China, Canada और Mexico को हत्थे पर लिया है। सबसे पहले निशाना इन तीन देशों पर लगाया है। China पर तो लगना बनता था, उसका डिस्कशन तो हम करेंगे, लेकिन Canada और Mexico, भाई साहब, ये दोनों देश अमेरिकी पिस्सू हैं, पिस्सू हैं, America का दिन दहाड़े खून चूसते हैं। चाइनीज कंपनियां अपना पूरा माल, जी हां पूरा माल Mexico के रास्ते Canada के जरिए अमेरिकी मार्केट में डंप करती हैं। ये दोनों देश America की नहीं चीन की मदद करते हैं, इसलिए ट्रंप साहब से तो ना बच पाएंगे दोनों देश। 25% टैरिफ लगने वाले हैं। रही बात चीन की, तो वो तो पूरे America का भविष्य ही बंटा ढार कर रहा है। America में नशीली दवाओं की सप्लाई बढ़ा रहा है चीन, और जब पूछते हैं तो कहता है कि साहब ये तो स्मगलिंग है, हमें पता ही नहीं। अरे महोदय, चीन में शी जिनपिंग की अनुमति के पत्ता भी नहीं हिल सकता, कबूतर भी पंख नहीं फड़फड़ा सकता। ऐसा चीन अगर नशीली दवाएं America में पटक रहा है तो ये सोची समझी साजिश है। दुर्भाग्य है कि ट्रंप अपने पहले प्रशासन के दौरान और बाइडेन बब्बा से तो कोई उम्मीद थी ही नहीं, ये दोनों ही प्रेसिडेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन जानबूझकर शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर गाड़े रहे, जिसका खामियाजा अमेरिकी युवाओं ने भुगता। अमेरिकी युवा की जवानी बर्बाद कर दी चीन ने, वो भी दिन दहाड़े। तो जब तक चीन इन नशीली दवाओं का एक्सपोर्ट नहीं रोकता, तब तक चीन पर भी दस फीसदी एक्स्ट्रा टैरिफ ट्रंप ठोकने जा रहे हैं। भारत का तो कोई नाम ही नहीं लिया, जबकि ट्रंप ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मेरा उनसे निवेदन है कि कृपा करके पहले कार्यकाल की गलतियों को मत दोहराइएगा। चीन लॉन्ग लॉन्ग गेम खेलने में भरोसा रखता है। चीन जीतने से ज्यादा, जीतने से ज्यादा लंबा खेलता है।
भारत में चीन ने Modi साहब के तीन कार्यकाल बर्बाद कर दिए। आप देख लो, अब तीसरा कार्यकाल बर्बाद कर रहा है। प्यार मोहब्बत की बातों में Modi जी को उलझाने का प्रयास कर रहा है। वो तो Modi साहेब हैं, दूध के जले हैं, अब छाछ को भी फूक फूक कर पी रहे हैं। इसी तरह ट्रंप से भी मैं आग्रह करता हूं कि श्रीमंत इस बार चीन को राहत मत दीजिएगा, गोल गोल बातों के चक्कर में मत आइएगा। चार साल मिले हैं, चालीस गुना, जी हाँ चालीस गुना चीन पर हमला होना चाहिए। रूस नहीं, चीन है America का नंबर एक शत्रु। ये कॉन्सेप्ट जब तक ट्रंप साहब का क्लियर बना रहेगा, भारत आगे बढ़ता रहेगा। आप देख लीजिए, सोलर एनर्जी की फील्ड में भारत बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहा है, जहां भेल एवं हिताची को न्यू सोलर पावर प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, तो प्रीमियर एनर्जीज से सोलर मॉड्यूल्स एवं कंपोनेंट्स खरीदे जा रहे हैं। भारत प्रगति की राह पर बढ़ता रहेगा। America में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का होना यह सुनिश्चित करेगा कि भारतीय मार्ग में बाधाएं बिल्कुल भी ना आए। इसलिए श्रीमंत, Share Market की उठापटक में अभी गिरावट का माहौल है, ये सीखने का मौका है, सीख लीजिए तो हर उछाल में आप मोटा मुनाफा कमा पाएंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक कीजिए और अभी के अभी अपने पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शन कोर्सेज ज्वाइन कर लीजिएगा।